इस वीडियो में हम लोग resistance टॉपिक से एक numerical सॉल्व करने वाले हैं। ये वीडियो क्लास टेंथ पे बेस्ड है। तो इस numerical में जो resistance फाइंड करना है वो wire के शेप के ऊपर डिपेंड कर रहा है, इसलिए उस numerical पर चलने से पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो resistance है उसको इफेक्ट करने वाले कौन-कौन से फैक्टर होंगे। We know that there are four different factors which directly affect the resistance of the wire, and all these four factors are length of the wire, area of cross section, nature of the material and temperature. जिसमें लेंथ बढ़ाने से resistance बढ़ जाता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ाने से resistance कम हो जाता है, मटेरियल के नेचर पे डिपेंड करेगा, मतलब अलग-अलग मटेरियल के लिए resistance अलग-अलग होता है, और टेम्परेचर बढ़ाने से भी resistance की वैल्यू बढ़ जाती है। इसके अलावा जो resistance होगा वो शेप के ऊपर डिपेंड करेगा। मीन्स अगर कोई आपके पास wire होगा और उस wire को आप बेंड कर देते हैं, तो जैसे ही आप बेंड करेंगे तो मटेरियल तो सेम है wire का, wire ही सेम है, लेकिन उसके बावजूद भी क्या होगा, उसका resistance चेंज हो जाएगा। तो कैसे चेंज होगा उसी को हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे आपके पास एक numerical है, एक wire resistance जिसका टेन ओम होगा उसको बेंड करके एक सर्कल बनाया गया है। तो यहाँ पे पूछ रहा है what is the resistance about its diameter. तो जैसे हमने एक wire लिया एक्स वाई लेंथ का जिसका resistance टेन ओम दिया गया है। अब इस wire को हम लोग बेंड करके एक सर्कल बना रहे हैं और इस सर्कल में जो diameter है उसी के अराउंड आपको इसका resistance फाइंड करना है। तो diameter हमने यहाँ पे ए भी लिया। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो आप यहाँ पे कर क्या रहे हो, पूरे wire को आपने दो पार्ट में डिवाइड किया, वो भी इक्वल पार्ट में। इसलिए जो हाफ पार्ट होंगे उनका resistance आप जानते हो लेंथ को हाफ करने पे resistance भी हाफ हो जाता है, इसलिए हाफ पार्ट का resistance फाइव ओम हो जाएगा और सेकेंड हाफ पार्ट का भी resistance फाइव ओम हो जाएगा। अब इस diameter के अराउंड आपको resistance बताना है, इसलिए इसके अराउंड ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट आपको पैरेलल अटैच होता हुआ दिख रहा है, इसलिए हम जो पैरेलल अटैचमेंट होता है resistance के लिए वो फार्मूला यूज करेंगे। और parallel combination के लिए अगर हम वैल्यू वन बाई फाइव पुट करेंगे दोनों के लिए तो सॉल्व करने पे टू बाई फाइव आएगा, जो वन बाई आर की वैल्यू है। तो यहाँ से आर फाइंड करेंगे तो रिजल्ट आपको टू पॉइंट फाइव ओम मिल जाता है। ठीक है, तो अगर ये आंसर आप ध्यान से देखो तो आपको लग रहा है कि जो wire का resistance दिया गया था उस resistance का वन फोर्थ resistance ये रिजल्ट में आया हुआ है। तो ये एक कॉन्सेप्ट है, आपको अगर कोई भी wire दिया जाए और उसको बेंड करके ऐसा कोई शेप बनता है जिसमें wire के दो इक्वल पार्ट होते हैं, तो हमेशा जो resistance नया वाला होगा वो पुराने वाले का वन बाई फोर्थ ही होता है। इसलिए आप एक नोट याद रखोगे कि diameter हो चाहे फिर कोई डायगोनल होगा, उसके अराउंड जो भी resistance होता है वो हमेशा प्रीवियस वाले resistance का वन फोर्थ होता है। तो हम इसी को यूज करके कोई दूसरा भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। जैसे सेकेंड प्रॉब्लम, एक wire 20 ohm resistance का है जिसको रीशेप किया गया है एक स्क्वायर में। अब यहाँ पे स्क्वायर के डायगोनल पे आपसे resistance पूछेगा, तो हमने wire लिया और इस wire को बेंड करके हमने एक स्क्वायर बना दिया जिसका डायगोनल हमने यहाँ पे एक्स वाई लिया हुआ है, जिसके अराउंड हमको resistance बताना है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो ये लेंथ दोनों मिला के और ये दोनों लेंथ मिला के इक्वल होगा, यानी हाफ हाफ पार्ट हो रहा है, इसलिए resistance भी हाफ हाफ हो जाएगा। ठीक है, तो इधर का resistance 10 ओम हो जाएगा और इधर का भी 10 ओम हो जाएगा, और उसको जब आप सॉल्व करोगे तो टोटल जो रिजल्ट आपको मिलेगा वो आर बाई फोर ही मिलेगा। इसलिए हम डायरेक्ट आंसर यहाँ पे लिख रहे हैं, आप इसको चाहो तो अलग से कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो रिजल्ट होगा अलोंग the diagonal, वो आंसर आपको 5 ओम मिलेगा। अब सेम प्रॉब्लम में अगर स्क्वायर की जगह रेक्टेंगल बोल दिया होता तो हम इसी wire को बेंड करके एक रेक्टेंगल बना देते जिसका डायगोनल ए बी है, जिसके अराउंड हमको resistance बताना है। तो यहाँ पे भी आप देखो एक लेंथ और एक ब्रेथ ऐड करोगे एक तरफ और दूसरी तरफ भी लेंथ और एक ब्रेथ ऐड करोगे, दोनों wire सेम लेंथ के आ जाएंगे। यानी यहाँ पे भी सेम वही कॉन्सेप्ट लगेगा, आपको नए resistance के लिए पुराने resistance का वन फोर्थ कर देना है, तो यहाँ पे भी आंसर आपको 5 ओम ही मिलेगा। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रॉब्लम को जिसका शेप बदल रहा है उसको डायगोनल या फिर diameter के अराउंड resistance आसानी से फाइंड कर सकते हो। Thank you.